आगे बढ़ने से पहले हमारी आपसे प्रार्थना है ओ необходимо करना चाहते हैं या उसके विद्ध्वान बनना चाहते हैं यदि आप आकांटन्ट या विद्वान बनना चाहते हैं तो हमारा आपसे निवेदन है इस वीडियो सिरीज की सभी वीडियो को एक एक करके क्रमानुसार ही देखें वीडियोस को क्रमा नुसार देखने के दो तरीके हैं पहला है हमारी वेबसाइट द्वारा और दूसरा हमारे यूट्यूब चैनल की प्ले लिस्ट द्वारा टेली की इस वीडियो सिरीज के आज की अथ्याय में आप जानेंगे इसे पहले वाली वीडियो में आपने जाना कि अकाउंट क्या है और अकाउंट कितने प्रकार के होते हैं अब हम आपको बताएंगे कि जब कोई transaction होता है तो सबसे पहले देखा जाता है कि transaction में प्रभावित होने वाले दोनों खाते कौन से हैं और किस प्रकार के हैं और फिर कुछ नियमों के अनुसार जिने golden rules of accounting कहते हैं किस खाते को debit और किस खाते को credit करना है ये निर्ने करना होता है जैसा कि हमने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि खाते तीन प्रकार के होते हैं तो आएए पहले इन तीनों टाइप के खातों के लिए golden rules of accounting को समझ लेते हैं सबसे पहले देखते हैं व्यक्तिकत खातों के लिए नियम यानि rules for personal accounts ये नियम है पाने वाले को debit करो यानि debit the receiver और देने वाले को credit करो यानि credit the giver वास्तविक खातों के लिए नियम है जो वस्तू व्यापार में आए उसे debit करो मतलब देबिट what comes in और जो वस्तू व्यापार से जाए उसे credit करो, यानि credit what goes out, nominal accounts यानि नाम मात्र के खातों के लिए नियम है, सभी खर्च एवं हानियों को debit करो, मतलब debit all expenses and losses, और सभी आय और लाभों को credit करो, यानि credit all incomes and gains, अभी जो हमने golden rules बताए, उनमें जो terms आई हैं, उसमें से income और expenses के बारे में हम पहले ही बता चुके हैं, अब हम losses और gains के बारे में बता देते हैं, सबसे पहले देखते हैं, हानि यानि losses क्या होते हैं, जब व्याय या खर्च, मतलब expenses, राजस्व यानि revenue से अधिक होते हैं, तो व्याय का आधिक, यानि ज्यादा खर्च हानि कहलाता है, जो पूंजी में प्रत्थी की बजाए कमी करता है, इसे एक उधारन से समझ लेते हैं, माल लीजिए हमें revenue के रूप में 10,000 रुपे प्राप्त हुए, और इस revenue को प्राप्त करने के लिए हमने 12,000 रुपे खर्च कर दिये, इसका मतलब ये हुआ कि हमें 2000 रुपे की हानी हुई, पूंजी पर इसका प्रभाव ये होगा कि पहले हमारी पूंजी एक लाख रुपे थी जो अब 2000 रुपे घटकर 98,000 रह गई, अब लाब क्या होता है ये समझ लेते हैं, जब राजस्व यानि revenue व्याय यानि expenses से अधिक होता है, तो राजस्व की ये जो अधिकता है वो लाब कहलाती है, ये एक प्रकार की मौद्रिक प्राप्ती है, जो व्यवसाई के व्यभार के फलस्वरू प्राप्त होती है, जैसे हमें revenue के रूप में 2 लाख रुपे प्राप्त हुए और इस revenue को प्राप्त करने के लिए हमने देड़ लाख रुपए खर्चा की तो इन दोनों का पचास हजार रुपए का अंतर लाब यानि प्रॉफिट कहलाएगा पूंजी पर इसका प्रभाव यह होगा कि पहले हमारी पूंजी एक लाख रुपए थी जो आप पचास हजार रुपए बढ़कर देड़ ल तो उसमें से मूल लागत कम करने के बाद जो बशता है वो गेन कहलाता है जैसे हमारी कोई संपत्ती जिसका बही खातों में आथ हजार रुपए मूल ले था उसे हमने दस हजार रुपए में बेचा यानि हमें दो हजार रुपए की प्राप्ती हुई ये जो प्राप्ती है वो आमदनी यानी गेन कहलाएगी तो यहां आपने देखा कि आमदनी में राजस्व में से केवल कॉस्ट घटाई जाती है जबकि लाब निकालने के लिए राजस्व में से मूल लागत के साथ अन्य खर्चे भी घटाई जाते हैं अभी आपने इस वीडियो में Golden Rules of Accounting के बारे में जाना इसके बाद वाले वीडियो में हम इन नियमों का उप्योग करना और Manual Accounting की प्रोसेस के अंतरगत आने वाले जर्णल के बारे में बताएंगे